जापान में एक और गंभीर तूफान आने की खबर सामने आई है। Muifa नामक इस तूफान ने आज यानी 11 सितंबर को जापान के दक्षिणी द्वीपों पर दस्तक दे दी, जिसके चलते अधिकारियों ने चेतावनी जारी की। जापान मेट्रोलॉजिकल एजेंसी के मुताबिक Muifa 12 सितंबर को Taiwan के करीब स्थित Ishigaki द्वीप पर तबाही मचाएगा और फिर उत्तर में शंघाई और उसके आसपास के इलाकों की तरफ रुख कर लेगा। भारी वर्षा के साथ तेज लहरें और हवाएं क्षेत्र को प्रभावित करेंगी। माना जा रहा है कुछ समय में तूफान की गति कम हो जाएगी, लेकिन इसका प्रभाव लंबे समय तक क्षेत्र पर बना रहेगा। जापान के सबसे दक्षिणी और पश्चिमी प्रांत ओकिनावा में भी चेतावनी जारी कर दी गई है। बता दें, ओकिनावा प्रीफेक्चर में जापान के डेढ़ सौ से भी ज्यादा दक्षिणी द्वीप शामिल हैं।